Direct assessment. Now we will see कि ऐसे कौन से साइकोलॉजिकल टेस्ट हैं जो कि हम यूज़ कर सकते हैं टू डिटरमिन कि वेदर जो प्रॉब्लम है बच्चे के अंदर वो पीका से रिलेटेड है या नहीं है। साइकोलॉजिकल असेसमेंट के रेफरेंस में जब हम बात करते हैं तो no doubt variety of test जो हैं वो अवेलेबल होते हैं जो कि आप एक ही प्रॉब्लम को मेज़र करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ जो होती है वो cultural sensitivity of the test होती है। डेफिनेटली अगर कल्चरली टेस्ट जो है वो यूज़ हो सकता है, उसके परसेंटाइल्स जो हैं वो डेवलप हुए हुए हैं, उसके स्कोर्स डेवलप हुए हुए हैं, नॉर्म्स डेवलप हैं, तो आप वो टेस्ट जो है अपनी पॉपुलेशन के ऊपर यूज़ कर सकते हैं। इन केस अगर इस चीज़ की लिमिटेशन है और ऐसे टेस्ट आपके पास ये टूल्स नहीं हैं तो जो सा टूल आप यूज़ कर रहे हैं उसे आप कल्चरली अडाप्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो इन चीज़ों का आपने ध्यान रखना है जब भी आप कोई भी साइकोलॉजिकल टेस्ट किसी भी डिसऑर्डर के लिए यूज़ करेंगे। So here we will go with the two test. Number one is the questions about behavioral function. Number two is Montreal Children's Hospital Feeding Scale. ठीक है, ये दो टेस्ट हैं जिनको हम आज डिस्कस करेंगे। सो uh, जो आपका पहला टेस्ट है उसके ऊपर जब आप यूज़ करेंगे तो आप देखेंगे कि उस पर नाम लिखना है आपने, जो भी असेस कर रहा है उसको देखना है, जो टारगेट बिहेवियर है उसको देखना है, डेट देखनी है, ठीक है। उसके बाद जो रेटिंग करनी है वो किसके ऊपर करनी है, जिस तरह डू नॉट अप्लाई पे, नेवर पे, रियली पे, समटाइम्स पे एंड ऑफन पे। जब आप रेट करेंगे तो आप क्या चीज़ देखेंगे कि engages in the behaviour to get attention, यानी ऐसा बिहेवियर जिसके थ्रू बच्चा जो है वो अटेंशन जो है वो सीक कर सके, ठीक है। इसी तरह अगर आप देखें तो here is the item engage in the behaviour because there is nothing else to do. तो इस तरह जो आप उसके बिहेवियर फंक्शन है, यानी जो बिहेवियर वो प्रेजेंट कर रहा है वो उसके लिए क्या फंक्शन प्ले कर रहा है उसको आप रीड करेंगे। बिकॉज इट माइट पॉसिबल कि सर्टन टाइम बच्चा जो है वो पीका के बिहेवियर के अंदर इसलिए इन्वॉल्व हो क्योंकि वो अटेंशन जो है वो गेन करना चाहता है, ठीक है। इसी तरह engage in the behaviour when a peer has something he or she wants, ठीक है। uh, तो इट माइट पॉसिबल कि बच्चा जो है वो अगर uh, कोई सब्सटेंस यूज़ कर रहा है तो उसका जो पीछे पर्पस हो वो कोई और हो, उसका फंक्शन कोई और हो। तो इस चीज़ को अंडरस्टैंड करने के लिए कि उसके बिहेवियर के पीछे, उसका उस सब्सटेंस को यूज़ करने के पीछे इनफैक्ट उसकी रीज़न क्या है, तो ये जो क्वेश्चनेयर है ये आपको उसमें हेल्प करेगा। देन अगर आप दूसरा स्केल देखो तो उसके अंदर आपको मॉन्ट्रियल चिल्ड्रन फीडिंग स्केल जो है इसको अगर आप देखोगे तो इसमें आपको पता चलेगा कि आपने डेट डालनी है, फिर आपने नेम लिखना है, उसके बाद।
अगर आप आइटम देखें तो आइटम पे आपने सर्कल करना है। वन जो है वो वेरी डिफ़िकल्ट है और सेवन जो है वो इजी है। तो how do you find meal times with your children, how do you find meal times with your child. तो अगर वो बहुत डिफ़िकल्ट है यानी उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है तो उसे हम वन पे रैंक करेंगे, रैंक रैंक करेंगे। अगर हम अगर वो इजी है यानी बच्चे के साथ बैठ के खाना जो है वो आसान है, बच्चा आपको डिफ़िकल्ट टाइम नहीं देता तो वो इजी है, ठीक है। इसी तरह how does your child behave during meal times, तो अगर तो फॉर एग्ज़ाम्पल बिहेव वेल है तो आप वन पे करेंगे। इसी तरह अगर act up make a big fuss है तो आप उसे सेवन पे करेंगे। इसी तरह how do you find your child's growth, अगर आपको लगेगा कि वो पुअरली ग्रो कर रहा है तो आप उसे वन पे रेट करेंगे और अगर वो वेल uh, uh, जो है उसकी ग्रोथ है तो आप उसे सेवन के ऊपर रेट करेंगे, ठीक है। तो इस तरह ये दो स्केल्स हैं जो आपको बच्चे के बिहेवियर के बारे में, उसकी ग्रोथ के बारे में, उसके ईटिंग हैबिट्स के बारे में क्वाइट वेल एक्सप्लेन करेंगे। इसके साथ साथ आपने एक चीज़ का और भी ख्याल रखना है कि अगर आपको ये फ़ील हो रहा है कि बच्चे के अंदर इंटेलेक्चुअल डेफिशिएंसी है या ऑटिज़म है तो आपने कुछ डेवलपमेंटल टेस्ट जो हैं और जो आईक्यू टेस्ट हैं वो भी आपने बच्चे के मेज़र करने हैं ताकि आपको आइडिया हो सके कि कोई और कोमॉर्बिड कंडीशन जो है वो तो क्लाइंट के अंदर प्रिवेल नहीं कर रही। Thank you.